शादियों में केवल दो सौ से पचास लोग अलाउड होंगे।
रैंडम सैंपलिंग के माध्यम से और एक माइक्रो कंटेनमेंट के माध्यम से एक काबू पाने का प्रयास किया जाएगा।
बाजार को कुछ दिनों के लिए एहतियात के तौर पे बंद करने की इजाज़त delhi सरकार को दी जाए।
तो delhi में कोरोना का विस्फोट हो रहा है। delhi में एक बार फिर से कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए आसपास के जिलों ने भी अब तैयारी शुरू कर दी है। कह सकते हैं कि संक्रमण रोकने का ब्लूप्रिंट तैयार हो चुका है। delhi से noida में एंट्री करने पर रैंडम टेस्टिंग होगी और ऐसे में सवाल अब ये उठ रहा है कि क्या आज D N D पर जाम लगेगा? जानिए कैसे delhi थामेगा कोरोना के बढ़ते संक्रमण को और क्या है noida की तैयारी जिससे होगी noida में कोरोना की No Entry.
देश में कोरोना संक्रमण एक बार फिर तेजी से बढ़ रहा है, जिस पर लगाम लगाने के लिए प्रशासन ने तैयारियां शुरू कर दी है। delhi से सटे noida के लिए प्रशासन ने एक्शन प्लान तैयार कर लिया है, जिसके तहत delhi से noida आने वाले लोगों की रैंडम टेस्टिंग कराई जाएगी। आज से noida delhi बॉर्डर पर यह अभियान शुरू कर दिया गया है।
जहां संक्रमण ज्यादा है उन एरिया से, उन क्षेत्रों से यदि आवागमन हो रही है उसको रैंडम सैंपलिंग के माध्यम से और एक माइक्रो कंटेनमेंट के माध्यम से एक काबू पाने का प्रयास किया जाएगा।
रैंडम टेस्टिंग के साथ ही प्रशासन ने कई और अहम फैसले लिए हैं, जिसके तहत एक से अधिक केस मिलने वाले इलाकों को माइक्रो कंटेनमेंट जोन घोषित किया जाएगा। डिलीवरी बॉय, दुकानदार और रिक्शा चालकों की टारगेट सैंपलिंग की जाएगी। noida से delhi आने वाले लोगों पर खास नजर रखी जाएगी। मंगलवार को जिले में एक सौ बत्तीस नए मरीजों के मिलने के साथ ही noida में कोरोना संक्रमितों की संख्या बीस हजार पांच सौ के पार हो गई है, जबकि इनमें से उन्नीस हजार से ज्यादा मरीज पूरी तरह से स्वस्थ हो चुके हैं। आपको बता दें कि noida के इस ऐतिहासिक कदम की वजह है delhi में बढ़ता कोरोना संक्रमण। delhi में बढ़ते कोरोना संक्रमण की वजह से सीमित स्तर पर delhi में लॉकडाउन भी लगाया जा सकता है। delhi सरकार ने इसके लिए एक प्रस्ताव केंद्र सरकार को भेजा है।
देखते हैं कि सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क का पालन नहीं किया जा रहा, उस वहाँ पे बाजार को कुछ दिनों के लिए एहतियात के तौर पे बंद करने की इजाज़त delhi सरकार को दी जाए।
delhi में शादी समारोह में लोगों की मौजूदगी को भी अब दो सौ की बजाय पचास तक ही सीमित कर दिया गया है। delhi में पिछले दस दिनों में कोरोना संक्रमण के मामले बढ़े हैं। delhi में कोरोना संक्रमितों की संख्या चार लाख नवासी हजार दो सौ दो हो गई है। अब तक चार लाख इकतालीस हजार तीन सौ इकसठ लोग इलाज से ठीक हुए हैं, जबकि सात हजार सात सौ तेरह लोगों की मौत हुई है।
सारी गाइडलाइंस तो वही रहेंगी, उनको गहराई, गंभीरता और पूरे कमिटमेंट के साथ फॉलो करना ये सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट।
स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक delhi में आई सी you bed बढ़ाने और हर दिन एक लाख से ज्यादा कोरोना टेस्ट करने का फैसला भी लिया गया है। delhi से विशाल पांडे और रूफी जैदी के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, जी मीडिया।
तो आइए अब सबसे पहले आपको जल्दी से समझा देते हैं कि खबर क्या है। देखिए, noida में कोरोना संक्रमण को लेकर प्रशासन बहुत सतर्क हो गया है। delhi यू पी बॉर्डर पर होगी कोरोना की random rapid testing. Delivery boy, rickshaw चालकों की टारगेट सैंपलिंग की जाएगी। एक से ज्यादा केस मिलने वाले इलाके माइक्रो कंटेनमेंट जोन होंगे। क्रॉस बॉर्डर आने जाने से noida में बढ़ रहे हैं कोरोना के केस और इसी को रोकने के लिए अब ये एक्शन प्लान तैयार किया गया है। लेकिन noida delhi बॉर्डर पर होने वाली इस रैंडम कोरोना टेस्टिंग को लेकर आपके जहन में भी इस वक्त बहुत से सवाल होंगे, लोगों के मन में जो सवाल आ रहे हैं। सबसे पहले आपको बता दें, ये सवाल आपके मन में जरूर होगा कि रैंडम टेस्ट के लिए लोगों की पहचान कैसे हो रही है, किसी को रोककर जांच करने में कितना वक्त लग रहा है, कोरोना रिपोर्ट कितनी देर में आएगी और रिजल्ट कैसे पता चलेगा, टेस्ट के लिए रोके जाने पर लोगों को क्या परेशानी आएगी, क्या आप ट्रैफिक जाम में तो नहीं फंसेंगे, आपको कितनी देर वहां पर इंतजार करना होगा, रिपोर्ट आने में देरी पर क्या संक्रमित व्यक्ति से संक्रमण नहीं फैलेगा। आपको ले चलते हैं उस जगह पर जहां पर ये रैंडम टेस्टिंग होने वाली है, यानी कि delhi noida का बॉर्डर। वहीं से आपको दिखाते हैं हमारी सहयोगी रूफी जैदी की रिपोर्ट।
कोरोना के बढ़ते हुए मामलों को देखते हुए एक फैसला noida प्रशासन की तरफ से लिया गया है और वो फैसला ये है कि जो लोग noida की तरफ आएंगे उनकी रैंडम टेस्टिंग की जाएगी, यानी आने हुए लोगों में से किसी को भी रोका जाएगा और उसका कोरोना टेस्ट किया जाएगा। हालांकि प्रशासन की तरफ से ये भी साफ किया गया है कि इससे ट्रैफिक प्रभावित नहीं होगा, यानी आपको सड़कों पर लंबा जाम नहीं दिखाई देगा। प्रशासन ने ये भी साफ किया था कि इस फैसले को लेकर अगर कोई अफवाहें आप सुनते हैं तो उस पर ध्यान ना दें, क्योंकि ये जो टेस्ट है ये सिर्फ कुछ लोगों का होगा, रैंडम तरीके से किया जाएगा। लेकिन अभी भी कई सवाल लोगों के जहन में हैं और वो सवाल ये हैं कि रैंडम टेस्टिंग की जब बात की जा रही है तो क्या टेस्ट का रिजल्ट आने तक उस व्यक्ति को वहां पर रुकना होगा, और ये भी हो सकता है कि कुछ ही देर बाद आपको noida में कुछ केओस भी देखने को मिले, क्योंकि लोगों को इस बात के लिए कन्विंस करना कि वो रुकें और टेस्ट करवाएं, ये भी मुश्किल हो सकता है प्रशासन के लिए। रूफी जैदी, जी मीडिया, noida.
और कोरोना के सबसे ज्यादा नए मामले delhi में ही सामने आ रहे हैं। आपको नवंबर महीने की आठ शहरों की रिपोर्ट हम दिखा देते हैं, जिसमें delhi में आपको बता दें इस महीने छब्बीस दशमलव पांच प्रतिशत मामले बढ़े हैं। कोलकाता में सोलह दशमलव छह प्रतिशत, सूरत में आठ दशमलव चार प्रतिशत मामले बढ़े हैं। इसके बाद अहमदाबाद में आठ प्रतिशत, बेंगलुरु में छह दशमलव चार प्रतिशत, चेन्नई में चार दशमलव सात प्रतिशत, मुंबई में लगभग चार प्रतिशत केस बढ़े हैं और इस महीने पुणे में ढाई प्रतिशत कोरोना के मामले बढ़े हैं। और कोरोना से मरने वालों की बात करें तो delhi में सबसे ज्यादा तेजी से मृत्यु दर बढ़ी है। आपको नवंबर महीने की आठ शहरों की रिपोर्ट इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं। delhi में कोरोना से मरने वालों का जो रेट है वो अठारह दशमलव पांच प्रतिशत बढ़ा है। कोलकाता में कोरोना से मृत्यु दर बारह दशमलव एक प्रतिशत तक बढ़ी है। तीसरे नंबर पर पुणे आता है, जहां पर मरने वालों की दर सात दशमलव तीन प्रतिशत तक बढ़ी है। बेंगलुरु में तीन दशमलव आठ प्रतिशत, चेन्नई में तीन दशमलव सात प्रतिशत और सूरत में दो दशमलव छह प्रतिशत मृत्यु दर बढ़ी है। मुंबई में दो दशमलव तीन प्रतिशत और फिर आखिर में अहमदाबाद में दो दशमलव एक प्रतिशत कोरोना से मरने वालों का रेट बढ़ा है। और इन आंकड़ों को कैसे कम किया जाए इसकी जिम्मेदारी न सिर्फ सरकार की बनती है, आपकी भी बनती है। और ये जो रैंडम टेस्टिंग के बारे में हम आपको बता रहे हैं, इसके बारे में हम और जानकारी लेते हैं। हमारे साथ इस वक्त दो संवाददाता आप देख, देख पा रहे हैं हमारे साथ हैं। हमारे साथ रूफी जैदी हैं और हितेन हमारे साथ हैं। रूफी जैदी, सबसे पहले आप बताइए कि ये जो रैंडम टेस्टिंग हो रही है, प्रोसीजर इसका क्या है, किसको रोका जा रहा है, कितनी देर में ये टेस्ट वहां पर किया जा रहा है, रिपोर्ट कैसे आएगी, कब मिलेगी, सारी डिटेल्स बताइए हमारे दर्शकों को।
मीमांसा जी, कल एक मीटिंग हुई थी जिसमें गौतम बुद्ध नगर के डी एम सुहास एलवाई ने स्वास्थ्य विभाग के लोगों के साथ एक आपात बैठक की और उसमें यह फैसला किया गया कि जो लोग noida में आते हैं उनकी रैंडम रैपिड टेस्टिंग की जाएगी। तो यहाँ पर कोशिश की जा रही है उन सुपर स्प्रेडर्स को ढूंढने की जो लगातार noida आते हैं और अगर उनमें से कोई पॉजिटिव होता है तो उनको एलिमिनेट करने की। इस वक्त मैं डी एन डी पर मौजूद हूँ। यहाँ पर अभी फिलहाल जो रैपिड टेस्टिंग है वो शुरू नहीं हुई है, लेकिन जो तैयारी है वो शुरू हो गई है। पुलिस यहाँ पर मौजूद है, पुलिस आ चुकी है। अभी तक स्वास्थ्य विभाग के जो लोग हैं वो नहीं पहुंचे हैं, लेकिन कुछ ही देर में यहाँ पर जो रैपिड टेस्टिंग है वो भी शुरू हो जाएगी। रैंडम सैंपलिंग का तरीका ये होगा कि लोगों को रैंडम तरीके से रोका जाएगा, उनसे बात की जाएगी और ये जानने की कोशिश की जाएगी कि वो कितना फ्रीक्वेंटली आते हैं noida delhi से, और फिर उसमें से कुछ लोगों की सैंपलिंग की जाएगी और ये रैपिड टेस्ट होगा तो पंद्रह से बीस मिनट या आधे घंटे के अंदर जो टेस्ट की रिपोर्ट है वो आ जाएगी। लोगों को आप ये भी कहा गया है कि वो किसी तरह से परेशान ना हो। प्रशासन की तरफ से ये भी बताया गया है कि किसी तरह की जो ट्रैफिक में हैसल है वो देखने को नहीं मिलेगी, कोई लंबा जाम नहीं होगा और अगर किसी भी तरह की जो परेशानियां हैं उसको लेकर यहाँ पर तमाम लोग मौजूद होंगे, लोगों को कोई दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। फिलहाल अभी तक जो टेस्टिंग है वो शुरू नहीं हुई है, लेकिन कुछ ही देर में जब टेस्टिंग शुरू होगी तब ग्राउंड पर ये देखना जरूरी होगा कि किस तरह की जो समस्याएं हैं लोगों को वो आएंगी और किस तरह की तैयारी प्रशासन की तरफ से होगी।
जी
अभी फिलहाल की अगर बात की जाए तो फिलहाल डी एन डी पर जो रैपिड टेस्टिंग है वो शुरू नहीं हुई है।
ठीक है, तो डी एन डी पर अभी टेस्टिंग शुरू नहीं हुई है, लेकिन तैयारी आप देख ही रहे हैं। रूफी जैदी वहां से दिखा रही हैं और हितेन चिल्ला से इस वक्त हमारे साथ हैं। हितेन, वहां पर भी क्या अभी शुरुआत नहीं हुई है, सिर्फ तैयारी की गई है, और किस तरह से इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा? क्योंकि जब लोगों को रोका जाएगा वहां पर कितनी देर लगेगी, तो जरूर ट्रैफिक जाम की समस्या से तो जूझना पड़ सकता है। इसको अवॉइड करने के लिए क्या किया जा रहा है वहां?
बिल्कुल, देखिए, अनलॉक के दौरान सबसे आखिरी में अगर कोई बॉर्डर खुली है तो वो delhi noida बॉर्डर थी। विवाद चल रहा था यही कि delhi से जो है noida में कोरोना के केसेस जो है, संक्रमण के केसेस वो बढ़ते जा रहे हैं। इसी के चलते सबसे आखिरी में विवाद का अंत लाते हुए ये बॉर्डर को खोला गया था। ये इस वक्त हम ये मयूर विहार वाली, चिल्ला वाली delhi noida बॉर्डर पर मौजूद है। यहाँ पर आपको अभी सामान्य ट्रैफिक दिख रहा है, किसी भी प्रकार की कोई तैयारी जो है वो अभी तक यहाँ शुरू नहीं हुई है। हालांकि उत्तर प्रदेश पुलिस के कुछ पुलिसकर्मी हैं पुलिसकर्मी हैं यहाँ पे जो ट्रैफिक कंट्रोल करते नजर आ रहे हैं, लेकिन स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारी हो या फिर अन्य कोई कर्मचारी हो, वो यहाँ पर अभी पहुँचा पहुँचे नहीं है। ग्यारह बजे का वक्त बताया जा रहा है कि ग्यारह बजे से delhi से noida आने वाली हर बॉर्डर पर एंटीजन, रैपिड एंटीजन टेस्ट किए जाएंगे। हालांकि किस तरह से किए जाएंगे उसका कोई प्रोसीजर अभी तक बताया नहीं गया, लेकिन जो दावे किए जा रहे हैं उन दावों के मुताबिक जब टेस्ट होगा तो यहाँ पे रैंडम किसी भी गाड़ी को रोककर पंद्रह मिनट के भीतर उनका रैपिड एंटीजन टेस्ट करके उन्हें रिपोर्ट भी जो है पंद्रह मिनट के भीतर ही यहाँ पे जगह पर मौजूद डॉक्टर जो है वो दे दे, दे देंगे। हालांकि सबसे बड़ी बात यह है कि noida प्रशासन की तरफ से ये कहा गया है कि जिनका भी टेस्ट होगा उनमें सबसे प्रायोरिटी उनकी ये होगी कि जो सिम्टमेटिक लोग हैं, यानी कि जो स्वास्थ्य विभाग के जो कर्मचारी होंगे जो बॉर्डर पर टेस्ट करेंगे, वो सबसे पहले जो है वो सिम्टमेटिक लोगों को खोजे, जिन्हें सर्दी, जुकाम, ऐसी कोई बीमारी है उन लोगों को खोजकर उन्हें टेस्ट उनके टेस्ट किए जाए और उस, उसी के रिपोर्ट सबसे पहले प्रायोरिटी पर दिए जाए, जिसके आधार पर ये पता चले कि वो कोरोना संक्रमित है या नहीं, क्या उसे delhi से noida में एंटर होने देना है या नहीं। इसीलिए ये कहीं ना कहीं सारी कवायद जो फिर एक बार शुरू हुई है। हालांकि अभी तो ट्रैफिक नॉर्मल है, लेकिन जब ग्यारह बजे बाद फिर एक बार यहाँ पर टेस्ट शुरू होंगे तब हो सकता है कि delhi से noida के लिए जो लंबा जाम।
जी जी बिल्कुल, ये इम्प्लीमेंटेशन में किस तरह की दिक्कतें आएंगी, लोग कई रुकने के लिए तैयार नहीं होते हैं, जल्दबाजी की बात की जाती है कि हम लेट हो रहे हैं, तो ये कितनी, ये जो असुविधा होने वाली है लोगों को, ये कैसे सुनिश्चित किया जाएगा कि उनको ना हो, ये जरूर देखने वाली बात होगी। और ये जो आंकड़े हैं ये बहुत ही डराने वाले हैं देखिए, और इसीलिए ये एक्शन प्लान तैयार किया गया है। ये delhi, कोलकाता, सूरत, अहमदाबाद, बेंगलुरु, चेन्नई, मुंबई, पुणे में आप देख रहे हैं किस तरह से कोरोना के नए मामले लगातार सामने आ रहे हैं। और सबसे ज्यादा जो डर है वो देश की राजधानी delhi में जिस तेजी से, जिस रफ्तार के साथ ये मामले बढ़ रहे हैं, वो बहुत ही भयावह स्थिति है। और डर इस बात का है कि delhi से बहुत से लोग हैं जो रोज यहां पर noida में काम करने के लिए आते हैं। ये मृत्यु दर में तेजी आप देखिए, delhi में सबसे ज्यादा है अठारह दशमलव पांच प्रतिशत। कोलकाता, पुणे, बेंगलुरु, चेन्नई, सूरत, मुंबई, अहमदाबाद में भी हालांकि मृत्यु दर है, लेकिन delhi से अगर तुलना की जाए तो delhi में ये आंकड़े बहुत ही ज्यादा डर पैदा करने वाले, और इसीलिए ये एक्शन प्लान तैयार किया गया है कि जो लोग यहां पर delhi से noida में एंट्री कर रहे हैं उनका ये रैंडम टेस्ट करवाया जाए, और अगर वो ऐसे रोज उनका आना जाना हो रहा है तो उनको आइडेंटिफाई किया जाए, उनको रोका जाए। लेकिन रूफी जैदी, अब ये रिपोर्ट आएगी, कोई कोरोना पॉजिटिव अगर हो जाता है, अगर रिपोर्ट आती है तो फिर कैसे उसको वापस भेजा जाएगा, क्या किया जाएगा, इसको लेकर भी काफी कंफ्यूजन रहने वाली है।
जी बिल्कुल सही कहा मीमांसा जी आपने कि अभी तक कोई भी जो क्लियरिटी है वो एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से नहीं दी गई है। अभी तक ये नहीं बताया गया है कि जो लोग ऐसे होंगे जिनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आएगी उनको किस तरह से हैंडल किया जाएगा, किस तरह से मैनेज किया जाएगा, उनको अगर कहीं पर भेजना होगा आइसोलेशन के लिए तो वो कौन सी जगह होगी या उनको किस अस्पताल में भेजा जाएगा। अभी तक ये जो पूरी तस्वीर है वो साफ नहीं हुई है। अभी तक सिर्फ ये बताया गया है कि रैंडम तरीके से टेस्टिंग होगी, सुपर स्प्रेडर को ढूंढने की कोशिश है, क्योंकि delhi से बहुत से जो लोग हैं वो noida आते हैं काम करने के लिए और delhi में कोरोना के केसेस जिस तरह से बढ़ रहे हैं, अगर कल के आप आंकड़े पर नजर डालेंगे तो कल भी छह हज़ार से ज़्यादा का आंकड़ा था और लगातार पिछले कुछ दिनों से सात आठ हज़ार के भी जो आंकड़े हैं वो delhi में देखने को मिल रहे हैं। तो ऐसे में noida में भी जब केसेस बढ़ने लगे हैं एक बार, तो ये कोशिश की जा रही है कि noida में जो स्प्रेड है उसको रोक दिया जाए और इसीलिए बॉर्डर पर टेस्टिंग की जाएगी। लेकिन अभी भी गाइडलाइंस बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं है, क्योंकि कल रात को ये मीटिंग हुई है और ये इमरजेंसी मीटिंग थी, तो अभी बहुत सारी जो प्रॉब्लम्स हैं, बहुत सारी जो दिक्कतें हैं वो ग्राउंड पर देखने को मिल सकती हैं और यही वजह है कि जो रैपिड टेस्ट है वो अभी तक शुरू नहीं हो पाया।
जी हितेन, और इसमें यह भी समस्या है कि कोई कोरोना पॉजिटिव होता है उसको उसको कैसे मॉनिटर किया जाएगा कि वो फिर से वहां पर बॉर्डर में आने की कोशिश न करे, क्योंकि कहीं ना कहीं जो प्रेशर होता है जहां पर आप काम करते हैं वहां से भी होता है।
हालांकि।
तो पहले तो ये आइडेंटिफाई करना अपने आप में कि कौन कोरोना पॉजिटिव है नहीं, ये एक बड़ी टास्क है। उसके बाद पता चल जाता है तो कैसे ये सुनिश्चित किया जाएगा अब वो कौन से जगह पर काम करते हैं, किस ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं, ये क्या पता लगाने की कोशिश की जाएगी। ये ये बहुत ही मुश्किल टास्क है। बोलने के लिए आसान है कि लोगों को सुविधा, किसी तरह की असुविधा ना हो ये तय कर दिया जाएगा, लेकिन इसको इंप्लीमेंट करना इतना आसान नहीं है हितेन।
ऐलान कर दिया हो कि हम आ, हमारी तरफ से हमारे ज़िले में अगर आ, कोई एंटर होता है उसे हम रोकने की कोशिश करेंगे कि कोई कोरोना संक्रमित व्यक्ति जो है हमारे ज़िले में आ, एंटर ना कर पाए। ये एक ऐलान, इस तरह की एक औपचारिक ऐलान कर दिया हो, ये नज़र आ रहा है। हालांकि कोई भी प्रकार की प्लानिंग कब से शुरू होगा, कैसे शुरू होगा, अगर दिक्कतें क्या क्या आ गई, अगर उन्हें रोकना है तो कैसे रोकना है, किस तरह से रोकना है, टेस्ट अगर पॉजिटिव रिपोर्ट अगर पॉजिटिव आती है तो जो जो कर्मचारी उसकी पूरी ड्यूटी पर सड़कों पर लगे हैं, उसके इर्द गिर्द के जो लोग हैं, क्या उन्हें भी कहाँ पे कोई आइसोलेशन सेंटर पे भेजा जाएगा, नहीं भेजा जाएगा, कई तरह की समस्या होगी। सड़क पर लंबा जाम जरूर देखने मिलेगा एक तरफ, दूसरी तरफ ऐसे भी लोग मिलेंगे जो गाड़ी रोकेंगे नहीं, वो पुलिस के तमाम बैरिकेडिंग तोड़ते हुए भी नजर आएंगे, तो उन्हें किस तरह से रोका जाए, ये कई तरह की समस्याएं जो है यहाँ पे सड़क पे जरूर देखने मिलेगी।
जी
लेकिन हालांकि जब टेस्टिंग शुरू होगी उसके बाद ही साफ होगा कि क्या noida प्रशासन ने जो डिक्लेयर किया है।
चलिए हितेन, अभी ग्यारह बजे का वक्त बताया जा रहा है और तैयारी तो वहां पर है जहां पर आप इस वक्त बॉर्डर पर खड़े हुए हैं, लेकिन किस तरह से इसको इंप्लीमेंट किया जाएगा और हम चाहते हैं कि दर्शक भी हमें जरूर बताएं अगर वो भी यहां पर noida में एंट्री कर रहे हैं, किस तरह की परेशानियां उनको हो रही हैं, तो आप जरूर हमारे साथ share।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.